नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 7 अगस्त शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। भारत में कोरोना वैक्सीनेशन का आंकड़ा 50 करोड़ के पार हो गया है। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने शुक्रवार को सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी। उन्होंने कहा कि कोरोना से लड़ाई में भारत ने ऐतिहासिक उपलब्धि हासिल की है। सभी को बधाई और स्वास्थ्य कर्मियों को धन्यवाद। देश में इसी साल 16 जनवरी से वैक्सीनेशन शुरू हुआ था। 21 जून से इसकी कमान केंद्र ने पूरी तरह से अपने हाथ में ले ली। इसके बाद से केंद्र सरकार वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों से पचहत्तर प्रतिशत टीके खरीद कर उन्हें राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को मुफ्त दे रही है। 25 प्रतिशत सप्लाई प्राइवेट हॉस्पिटल के लिए रखी गई है। लगातार बारिश से यूपी में नदियां उफान पर है। राजस्थान और मध्य प्रदेश से पानी छोड़े जाने के कारण प्रयागराज में गंगा और यमुना का जलस्तर खतरे के निशान की तरफ तेजी से बढ़ रहा है। यहां एनडीआरएफ और एसडीआरएफ को अलर्ट किया गया है। हमीरपुर में यमुना और बेतवा नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जबकि जालौन में स्टेट हाईवे पर यमुना का पानी आ गया है। वहीं औरैया में लोहे का बना पीपे का पुल भी बह गया है।
राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने प्रदेश में बारिश से हुए नुकसान का आकलन कर लोगों को मुआवजा देने की मांग की है।
राजे ने कहा कि सरकार यदि मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान को बंद न करती तो इतने खराब हालात नहीं होते। इस अभियान के तहत बारिश के पानी संचय का बेहतर प्रबंधन होता, साथ ही नुकसान से भी बचाव होता। सरकार को इस अभियान को फिर से शुरू करना चाहिए। जेल में बंद कैदी को इलाज के लिए अस्पताल रेफर करने की एवज में रिश्वत लेने के 12 साल पुराने मामले में एसीबी कोर्ट ने सजा सुनाई है। न्यायाधीश प्रमोद कुमार मलिक ने कोटा सेंट्रल जेल के तत्कालीन डॉक्टर अजय सक्सेना व उसके क्लिनिक के कर्मचारी जुगराज को तीन-तीन साल की सजा, एक-एक लाख रुपए के अर्थदंड से दंडित किया है। मामले में कोर्ट ने टिप्पणी करते हुए लिखा, बंदियों की सार संभाल की जिम्मेदारी जेल प्रशासन की होती है, लेकिन जेल अधिकारी कर्मचारी द्वारा अपने विधिक एवं नैतिक कर्तव्य के प्रति घोर लापरवाही बरतकर विधि पूर्ण रूप से निर्वहन नहीं किया जा रहा, जो वर्तमान समय में गंभीर चिंतन का विषय है। कोरोना की तीसरी लहर आने की आशंका तेज हो गई है। इसी बीच टूरिस्ट गाइड इस आशंका से सबसे ज्यादा चिंतित नजर आ रहे हैं। महामारी का सबसे बड़ा प्रभाव जहां टूरिज्म इंडस्ट्री पर पड़ा है, वहीं इसी का एक मुख्य हिस्सा टूरिस्ट गाइड भी है। कोरोना महामारी के बाद जोधपुर के 500 टूरिस्ट गाइड का परिवार चलाना मुश्किल हो गया है। ऐसे में गाइड एसोसिएशन का कहना है कि फॉरेन ट्रेड शुरू नहीं हो जाता तब तक गाइड को 5 लाख रुपए का लोन सरकार दे और जब विदेशी पर्यटक आने लगे तब उनसे इंस्टॉलमेंट पर वापस वसूल किया जाए।
डूंगरपुर एसपी सुधीर जोशी ने शुक्रवार शाम को कोतवाली थाने में सीएलजी सदस्यों की बैठक ली। एसपी सुधीर जोशी ने शहर में कानून व्यवस्था और अन्य मुद्दों को लेकर सीएलजी सदस्यों से चर्चा की। सीएलजी सदस्यों ने कहा कि शहर सहित जिले भर में बढ़ती चोरी, चैन स्नेचिंग की वारदातें बढ़ रही है। वहीं शाम ढलते ही सड़कों पर बाइक सवार बदमाशों की लूटपाट की वारदातें की जा रही है, जिससे आम जन भयभीत है। सदस्यों ने बढ़ती वारदातों पर अंकुश लगाने के लिए पुलिस गश्त बढ़ाने की मांग की। तेज गति से वाहन चलाने वालों के खिलाफ भी कार्यवाही की मांग की है। नागौर जिला आबकारी टीम ने लाडनू के खारी गांव के एक खेत में नकली शराब बनाने की फैक्ट्री पकड़ी है। इस दौरान कार्यवाही की भनक लग जाने से आरोपी मौके से भाग गए। आरोपी जहां एक खेत में बने मकान में ये गोरख धंधा चला रहे थे। आबकारी टीम ने यहां से एक शराब पैकिंग मशीन, 25 लीटर स्प्रिट, 3500 नकली ढक्कन, 4000 नकली लेबल, 1000 खाली पव्वे और नकली शराब से भरे 30 पव्वे बरामद किए हैं। जिला आबकारी अधिकारी मोहन राम पुनिया ने बताया कि मुखबिर की सूचना पर लाडनू के खारी गांव में शराब फैक्ट्री चलने की जानकारी मिली थी। राजस्थान की कांग्रेस सरकार के अब तक के कार्यकाल को कुशासन बताते हुए शुक्रवार को टोंक में भाजपा के कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन किया। डाक बंगले से रैली निकालकर कलेक्ट्रेट पहुंचे और प्रदर्शन कर राज्यपाल के नाम एडीएम को ज्ञापन दिया। भाजपा ओबीसी मोर्चा के जिलाध्यक्ष राजेंद्र सैनी ने कहा कि राज्य सरकार हर मोर्चे पर फेल रही है। जयपुर के पोद्दार शिक्षा के अध्यक्ष राघव पोद्दार का कहना है कि अधिकांश बच्चों के पास बड़े होने तक स्वतंत्र रूप से अपने शेड्यूल को व्यवस्थित करने के लिए अपनी सोच नहीं होती है और इसलिए उन्हें अपने समय की योजना बनाने और प्राथमिकता देने पर मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। कम उम्र से ही बच्चों को समय नियोजन सिखाने से उन्हें इस प्रक्रिया को करने में मदद मिलती है, जो उन्हें आजीवन सफलता के लिए तैयार करती है। छोटे बच्चों के साथ आपको उनकी ज़रूरतों पर ध्यान देना होगा, नहीं तो वे उपेक्षित महसूस कर सकते हैं। भरतपुर जिले में पिछले लंबे समय से हो रहा गांव की अधूरी सरकार को पूरी करने का सपना अब साकार होगा। जिला परिषद सदस्य व पंचायत समिति सदस्यों का चुनाव कार्यक्रम घोषित कर दिया गया है। इसके साथ ही चुनाव क्षेत्रों में आदर्श चुनाव संहिता लागू हो गई है। जिला निर्वाचन अधिकारी पंचायत एवं जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने बताया कि राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से गुरुवार को जिला परिषद एवं पंचायत समितियों के सदस्य पदों के लिए तीन चरणों में चुनाव कराए जाने के कार्यक्रम की घोषणा कर दी गई है। भाजपा के सिविल लाइन विधानसभा क्षेत्र के बनी पार्क और श्यामनगर मंडल की ओर से शुक्रवार को राज्य सरकार की नीतियों के खिलाफ पैदल मार्च निकालकर प्रदर्शन किया गया। भाजपा के वरिष्ठ नेता अरुण चतुर्वेदी के नेतृत्व में हुए दोनों धरना प्रदर्शन में बड़ी संख्या में कार्यकर्ता शामिल हुए। चतुर्वेदी ने कहा कि सरकार का ढाई साल से ज्यादा का कार्यकाल बीत चुका है, लेकिन जनता से क्या किया एक वादा भी लेकिन जनता से किया एक वादा भी पूरा नहीं किया। बिजली बिलों में बढ़ोतरी नहीं करने का सरकार ने वादा किया था, लेकिन बिजली बिलों में इतनी बढ़ोतरी कर दी गई कि आम आदमी के लिए बिल चुकाना मुश्किल हो गया है।
राजस्थान के बांसवाड़ा और राजसमंद में मैग्नीज के विशाल भंडार मिले हैं। वहीं नागौर गंगानगर बेसिन के बीकानेर हनुमानगढ़ जिले के सतीपुरा, जैतपुरा, भारूसरी और लखासर में 2400 मिलियन टन पोटाश के भंडार संभावित है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और माइंस और जियोलॉजिकल विभाग के खनिज खोज कार्य की आरंभिक रिपोर्ट इसकी जानकारी सामने आई है। अतिरिक्त मुख्य सचिव माइंस व पेट्रोलियम डॉक्टर सुबोध अग्रवाल ने बताया कि पोटाश क्षेत्र में एमईसीएल से त्रिपक्षीय एमओयू कर व्यवहार्यता अध्ययन कराया जा रहा है। उत्तर पश्चिम रेलवे ने रेलवे अधिकारी क्लब जगतपुरा में शुक्रवार को छियासठवां रेल सप्ताह मनाया। इस समारोह में विभिन्न मंडलों और कार्यशालाओं के अलग-अलग कार्यक्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए शील्ड प्रदान किया गया। श्रेष्ठ कार्य करने वाले रेल कर्मियों को मुख्य अतिथि और रेलवे जीएम आनंद प्रकाश ने नगद राशि, प्रमाण पत्र और मेडल प्रदान कर पुरस्कृत किया। मुख्य जनसंपर्क अधिकारी लेफ्टिनेंट शशि किरण ने बताया कि समारोह में एक सौ अट्ठावन रेल कर्मियों को महाप्रबंधक स्तर पर पुरस्कृत किया गया। इसके साथ पंद्रह सामूहिक पुरस्कार भी प्रदान किए गए। भाजपा ने आगामी राजस्थान विधानसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर कवायद शुरू कर दी है। इसके तहत सशक्त मंडल अभियान की शुरुआत आज शनिवार को होगी। भाजपा के प्रदेश प्रभारी अरुण सिंह और भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सतीश पुनिया की मौजूदगी में तोतुका भवन सभागार में सुबह ग्यारह बजे सशक्त मंडल अभियान कार्यशाला होगी। इसमें संगठन के सभी प्रदेश पदाधिकारी, मोर्चा के प्रदेशाध्यक्ष, जिला अध्यक्ष और जिला प्रभारी के साथ ही विधानसभा स्तर पर लगाए जाने वाले विस्तारक प्रवासी शामिल होंगे। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर में शुक्रवार दोपहर को बड़ा हादसा टल गया। यहाँ के शिलाई में बोहराद खड्ड के पास नेशनल हाईवे सात सौ सात पर एक प्राइवेट बस फिसलकर खाई में लटक गई। हादसे के वक्त बस में चौबीस लोग सवार थे। ड्राइवर ने बस का ब्रेक लगा दिया। सभी सवारियों के उतरने तक ड्राइवर ने ब्रेक लगाए रखा। इसके बाद सवारियों ने क्लीनर के साथ मिलकर ड्राइवर को बचाया। बताया जाता है कि चलती बस का अचानक एक्सल टूट गया था, इस वजह से ड्राइवर का उस पर से काबू नहीं रहा। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।